namste dosto, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सा, बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी जूसी मिनी रसगुल्ले की recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और जो भी मैंने इस वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक बताए हैं उसे आप फॉलो करेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट इसी तरह के आप रसगुल्ले बना पाएंगे। friends, ये देखिए एक लीटर दूध में हमने इतने सारे मिनी रसगुल्ले बना के तैयार किए हैं। ये खाने में तो टेस्टी है ही, साथ ही देखने में बहुत ही प्यारे लगते हैं। छोटे छोटे से क्यूट से ये रसगुल्ले बन के तैयार होते हैं। इसे आप किसी भी ओकेज़न पे बना के खा सकते हैं और बहुत ही आसान सी recipe है। तो चलिए friends, बनाना शुरू करते हैं मिनी रसगुल्ले को। और recipe agar apko pasand aaye तो please video को ज़्यादा से ज़्यादा share करें और वीडियो को like करना ना भूलें। तो friends, यहाँ पे मिनी रसगुल्ले बनाने के लिए गैस पे मैंने एक लीटर दूध रखा है पतीले में गर्म होने के लिए, और ये कच्चा दूध है, इसे हम बॉईल करेंगे लगातार चलाते हुए। और यहाँ पे मैंने गाय का दूध लिया है। गाय का दूध से रसगुल्ले बहुत ही अच्छे बनते हैं, बट आप पैकेट का भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे दूध में अच्छे से बॉयल आ गया है और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और दूध को हम चार से पाँच मिनट थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही। उसके बाद हम इस दूध से छेना फाड़ के तैयार करेंगे। दूध को रखे हुए लगभग पाँच मिनट हो गए हैं। दूध का टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो गया है। अब हम इससे छेना तैयार करेंगे। छेना फाड़ने के लिए आप चाहे तो विनेगर का यूज़ कर सकते हैं या फिर नींबू का जूस का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप छेने के पानी से भी छेना फाड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी छेना का पानी ले रही हूँ। ये मेरा पहले का छेना फटा हुआ जो पानी होता है उसे मैंने स्टोर करके रख दिया था। पाँच से छः दिनों बाद उसमें थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है। उस पानी से आप छेना को फाड़ेंगे तो बहुत ही आसानी से छेना फट के तैयार हो जाएगा। जितने भी होटल में रसगुल्ले वगैरह बनाते हैं वो इसी पानी से छेना फाड़ते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और इसे हिलाते जाएंगे इस तरह से। देखिए, तो देखिए friends, छेना बहुत ही आसानी से फट गया और पानी अलग हो गया है। अब हम छेना को पानी से अलग कर लेते हैं, इसे छान लेते हैं किसी कपड़े में। यहाँ पे मैंने एक बर्तन के ऊपर एक बड़ी सी इस तरह से छन्नी लगा ली है और इसके ऊपर हम कपड़ा रखेंगे। छन्नी इसलिए लगाते हैं ताकि कपड़ा नीचे ना गिरे। और अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। आप चाहे तो कोई भी कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं या फिर आप दुपट्टा भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बट आपको पतला कपड़ा लेना है। सारा छेना मैंने कपड़े के ऊपर डाल दिया है। अब हम कपड़े को इस तरह से चारों तरफ से उठा के हल्का सा इसे हम निचोड़ेंगे। इस तरह से मैंने थोड़ा सा निचोड़ के इसका जो पानी है वो निकाल लिया है। अब हम इसे इस तरह से घुमा के छन्नी के ऊपर ही एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। आप चाहे तो इसे एक घंटे के लिए कहीं पे भी टांग के भी छोड़ सकते हैं। एक घंटे हो गए हैं। अब हम चाशनी के लिए पानी रखेंगे। एक पतीले में मैंने यहाँ पे चार कप पानी रखा है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया हुआ है। पानी जो है वो गर्म हो गया है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसमें येलो फूड कलर ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप बिना कलर के भी इस मिनी रसगुल्ले को बना सकते हो या फिर आप यहाँ पे दूसरा कलर भी यूज़ कर सकते हो जो आपको पसंद हो।
कलर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है यहाँ पे पानी में और अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने चार कप पानी लिया है तो एक कप हम यहाँ पे चीनी ऐड करेंगे और इसी कप से मैंने यहाँ पे चार कप पानी लिया था तो एक कप चीनी ऐड करेंगे। आप किसी भी कटोरी या फिर ग्लास से भी इस मेज़रमेंट को रख सकते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम पे रखें या फिर आप लो कर दें। इसे हम बीच बीच में चलाते हुए चीनी को घुलने देंगे और तब तक हम चलते हैं छेने को मसलने के लिए। छेने का एक्स्ट्रा पानी निकल गया है एक घंटे में। अब हम छेना को निकाल लेते हैं। किसी थाली या बड़ी सी परात में आप इसे निकाल लें। देखिए फ्रेंड्स, छेना अच्छा सॉफ्ट है बट इसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इसी तरह का हमें छेना चाहिए होगा। अगर बहुत ज़्यादा पानी रह जाएगा छेने में तो जो रसगुल्ले बनेंगे वो फट जाएंगे जब चाशनी में डालेंगे तो। अब हम इसे बहुत ही अच्छे से मसलेंगे। लगभग सात से आठ मिनट हमें इसे मसलना है, बिल्कुल स्मूथ करना है इसे। बिल्कुल भी छेने में जो दाने हैं वो बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। बिल्कुल हमें इसे स्मूथ करना है। हथेली की मदद से इस तरह से देखिए मसलते हुए बहुत ही अच्छे से इसे मसलेंगे। तीन से चार मिनट पहले हम इसे मसल लेते हैं इसी तरह से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे छेना को मसलते हुए लगभग चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच वन टीस्पून देखिए लेवल करके कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ मैं यहाँ पे। आप चाहें तो इतनी ही क्वांटिटी में मैदा ले सकते हैं या फिर आप यहाँ पे कॉर्न स्टार्च भी ले सकते हैं, बट इसकी क्वांटिटी आपको ज़्यादा नहीं लेनी है। एक लीटर दूध में मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच डाला है और अब हम इसे फिर से लगभग दो से तीन मिनट अच्छे से मसल लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे छेना को मसलते हुए लगभग आठ मिनट हो गए हैं और देखिए कितना ज़्यादा स्मूथ इसका टेक्सचर हो गया, जिस तरह से ये लग रहा है मैदे का डो है। अब हम इसमें से छोटे-छोटे से बॉल्स बनाएंगे। हम यहाँ पे मिनी रसगुल्ले बना रहे हैं इसलिए बिल्कुल छोटे-छोटे से बॉल देखिए इस तरह से तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पे जो पोर्शन लिया है वो एक काबुली चना का जो होता है साइज़ उससे थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से दोनों हाथों की मदद से मसलते हुए इस तरह से हमें बॉल जो है वो तैयार करने हैं छेने के। इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हम सारे जो बॉल है छेने के वो तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पे एक लीटर के डो में से काफ़ी सारा जो ये मिनी बॉल्स है वो तैयार हो जाएंगे। तो सारा हम इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सारे मिनी रसगुल्ले के बॉल्स जो है तैयार कर लिए हैं। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अगर आपको बड़ा रसगुल्ला बनाना हो तो आप इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लें। चाशनी में बहुत ही अच्छे से बॉयल आ रहा है। गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है। और अब हम इसमें एक एक दो दो करके सारे जो छेने के बॉल्स है उसे डाल देते हैं। सारे बॉल्स हमने यहाँ पे डाल दिए हैं। अब हम इसे हाई फ्लेम पे ही पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे। इसे हम कवर नहीं करेंगे और ना ही टच करेंगे, बस इसे ऐसे ही पाँच मिनट के लिए उबलने देंगे।
तो friends, यहाँ पे पाँच मिनट के बाद देखिए रसगुल्ले का साइज़ कितना ज़्यादा बड़ा हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। अब हम एक चम्मच के पिछले हिस्से से देखिए इस तरह से हल्का हल्का रसगुल्ला को इस तरह से घुमाएंगे। ये अभी काफ़ी सॉफ्ट है, इसीलिए इसे बहुत ही हल्के हाथ से इसे इस तरह से घुमाना है और इसे हम हाई फ्लेम पे ही और सात से आठ मिनट उबलने देंगे। तो यहाँ पे आप गैस का फ्लेम हाई ही रखें, बिल्कुल भी लो ना करें। तो मैं यहाँ पे इसे और पकने दूँगी। आठ मिनट और हो गए हैं रसगुल्ले को पकते हुए, यानी यहाँ पे टोटल तेरह मिनट हो गए हैं। तो एक बार हम फिर से इसी तरह से चम्मच के पिछले हिस्से से इस तरह से हम इसे हिला देंगे और रसगुल्ले का साइज़ कितना बड़ा और दिख रहा है। अब हम इसे चेक कर लेंगे कि रसगुल्ला पका है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी में पानी लिया है और एक रसगुल्ला को हम इस तरह से पानी में डाल के देखेंगे। देखिए ये पानी के ऊपर है, यानी यह, यह भी अच्छे से नहीं पका है। अगर रसगुल्ले पानी में डालने के तुरंत वो नीचे चला जाता, नीचे बैठ जाता, यानी रसगुल्ला अच्छे से पक चुका है। बट ये टच करने के बाद नीचे गया है, यानी ये थोड़ा सा भी पकना बाकी है। तो मैं इसे हाई फ्लेम पे इसे दो मिनट और पकाऊंगी। तो इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं दो मिनट के लिए। और friends, यहाँ पे टोटल पंद्रह मिनट हो गए रसगुल्ले को पकाते हुए। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे और देखिए रसगुल्ला काफ़ी बड़ा दिख रहा है, बट ये थोड़ा सा श्रिंक होगा। इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं या फिर आप इसे किसी दूसरे से बाउल में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मैं इसे दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। सारे रसगुल्ले को मैंने यहाँ पे देखिए एक बड़े से बोल में चाशनी के साथ ही ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसे चार से पाँच घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम इस मिनी रसगुल्ले को सर्व करेंगे। तो friends, यहाँ पे पाँच घंटे के बाद मैंने रसगुल्ले को निकाल लिया है और इसे मैंने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। और देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी, कितना अच्छा हमारा ये mini rasgulla बनके तैयार हो गया है। अब ये मिनी रसगुल्ले खाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो अब हम इसे क्या करेंगे, सर्व कर लेते हैं। एक प्लेट में हम सारे रसगुल्ले को निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छे से ये मिनी रसगुल्ले बने हैं, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें, देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। तो friends, यहाँ पे देखिए प्लेट में मैंने सारा सर्व कर लिया है। अब हम इसे थोड़ा सा कटे हुए पिस्ता से गार्निश कर लेते हैं ताकि ये देखने में अच्छा लगे। और friends, यहाँ पे सिर्फ एक लीटर दूध से ही हमने इतने सारे मिनी रसगुल्ले तैयार किए हैं। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और जो भी मैंने टिप्स एंड ट्रिक बताए हैं अगर आप उसे फॉलो करेंगे तो बिल्कुल इसी तरह के परफेक्ट रसगुल्ले आप घर पे बना सकते हैं। तो friends, रक्षाबंधन में आप इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने भाइयों को सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से देखिए। तो अगर आपको ये मेरी मिनी रसगुल्ले की recipe pasand aayi हो, हेल्पफुल लगा हो, तो please video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो please आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे फ्यूचर अपलोड वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.